हेलो बच्चों, सो होपफुली आप सब बहुत बढ़िया होंगे और जो भी कर रहे होंगे बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। अभी आप जब गेट की Preparation करोगे और आपको एक साल भर गेट की Preparation करनी है, तो इस Preparation के दौरान थोड़े से डल मोमेंट आपके आएँगे जहाँ पे आप डीमोटिवेट होगे, आपको लगेगा आप गोल से थोड़े से हट से गए हो। जबकि मैंने एक चीज ऐसी थी जो मैंने कभी नहीं करी अपने पूरे गेट की Preparation के दौरान, जिसकी वजह से मेरा ये डीमोटिवेशन वाला पार्ट बहुत ही कम रहा। वो ऐसी क्या चीज थी जो मैंने नहीं करी कभी। अभी जब आप गेट की Preparation करोगे तो आप शुरू में हमारे पास टाइम ज्यादा होता है, हम क्योंकि एक सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट पढ़ रहे होते हैं, है ना, तो एक पूरी जर्नी होती है, तो आराम से हम टाइम को एंजॉय करते हैं। बीच बीच में ब्रेक भी ले लेते हैं, चलो थोड़ा घूमने फिरने चले गए, ये करने चले गए। लेकिन मैं बताऊँ, पूरे साल भर आपकी वही इंटेंसिटी अगर आप रख पाते हो जो आप गेट के एग्जाम के पास आने पर रखते हो, एक दो महीने में कोई ब्रेक नहीं लेना, कोई छुट्टी नहीं लेना, अपने हर मिनट को बेहतरीन ढंग से यूटिलाइज करना, तो अगर वो इंटेंसिटी आप शुरू से रखें ना, आपका डीमोटिवेशन वाला पार्ट बहुत कम आएगा और आपका जो एनर्जी लेवल है, मोटिवेशन लेवल है, वो बहुत हाई रहेगा। मैं अपनी गेट की तैयारी में एक भी ऑफ डे नहीं लिया था जब तक गेट एग्जाम मेरा खत्म नहीं हुआ था। बस एक केस में ऑफ अगर हुआ था तो जब मेरी कभी तबीयत बहुत खराब हो गई तो एक आध दो दिन अगर रेस्ट लेना पड़ा हो। अगर मुझे घूमना भी जाना होता तो ऐसा नहीं कि मैं कभी घूमने नहीं निकला या पार्क घूमने नहीं गया या थोड़े से मॉल वॉल घूमने नहीं गया, ऐसा नहीं होता था। अगर मुझे घूमने जाना भी है, मैं सुबह का टाइम मेरे लिए बड़ा क्रिटिकल होता था। मैं सुबह छह, साढ़े छह उठने वाले में से लोगों में से था और मैं ग्यारह बारह बजे तक अपना पढ़ाई का जो टारगेट है आज का जरूर कंप्लीट करता था, ताकि मैं घूमने जाऊँ तो मुझे गिल्टी ना फील हो ना। कई बार हम घूमने चले जाते हैं, पूरा दिन निकाल देते हैं, अगले दिन सोचते हैं क्या कि यार पिछला दिन पूरा ऐसे निकल गया, कुछ पढ़ लेते, थोड़ा सा तो देख लेते, कुछ रिवाइज कर लेते। तो मैं वो चीज कभी होने ही नहीं दिया कि मुझे ऐसा फीलिंग आए कि मैं पढ़ाई नहीं कर रहा हूं, मैंने पढ़ाई से थोड़ा सा डेविएट हो जा रहा हूं अपने गोल से, वो आने ही नहीं दिया। अगर आप अपने पढ़ाई के एकदम रेगुलर टच में रहोगे, है ना, हमेशा अपने टाइम को बेहतरीन ढंग से यूटिलाइज करते रहोगे, उसके बाद जो स्पेयर टाइम बचता कुछ करोगे तो आपको ये फीलिंग कभी नहीं आएगी और आप हमेशा कॉन्फिडेंस आपका हायर साइड पे होगा कि आप अपने गोल की तरफ बहुत पॉजिटिवली मूव कर रहे हो। और ये बहुत जरूरी भी है। जब अगर आप बार बार डीमोटिवेट हो जा रहे हो ना, तो उसमें आप अपना बहुत टाइम किल करते हो। जैसे अगर आपको गिल्टी फीलिंग आ गई कि आपने पूरा दिन घूमने में इधर उधर निकाल दिया, आपको कुछ रिवाइज करना था, आपको कुछ कवर करना था अपना सिलेबस, तो आपको अगले दिन फीलिंग ऐसी आती, यार मेरा छूट गया, पढ़ लेता, थोड़ा सा कवर हो गया होता, उसके चक्करों में आज सोचने में दो तीन घंटे बिता दिए। तो ये मैंने नहीं होने दिया और ये आपको भी करना है। आप अपने दिन की शुरुआत अपना जो प्राइमरली गोल है कुछ अचीव करने का, उसके लिए डिवोट किया करिए, आपको ये निगेटिव फीलिंग बहुत कम आएगी, क्योंकि आपको हमेशा लगेगा कि आप अपने आप को पुश कर रहे हो अपने गोल के लिए, आप करते जा रहे हो। और यही मैंने किया था। मैं गया था जुलाई में दिल्ली और फरवरी में गेट एग्जाम लिखने के बाद मैं घर आया था, जबकि बीच में दिवाली दशहरा पड़ा था ना, सब लोग पास घर जो उनका होता था, यार थोड़ा दिवाली का ब्रेक ले लें। दिवाली का ब्रेक का मतलब समझते हो आपका सात से आठ दिन की पढ़ाई जाती है, क्योंकि आप चार पांच दिन घर पे थोड़ा रिलैक्स होते हो, थोड़ा अच्छा लगता है। वहां से आने में पढ़ाई की रिदम पकड़ने में कम से कम दो तीन दिन और लग जाता है। जबकि मैं दीपावली पे वहीं पे था, शाम में दीपावली मना ली थी, उस दिन भी थोड़ा सा पढ़ाई किया था और बाकी छह सात दिन अपने पढ़ाई के टच में था उसी रिदम में। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर वो मैंने सेक्रीफाइसेस किए तो उसका एडवांटेज मुझे मिलेगा। तो आपको वही इंटेंसिटी बनानी है through out the year GATE की Preparation की, जो आप लास्ट में बनाते हो कि अब कुछ नहीं सब कुछ गेट को देना, तो शुरू से ही सब कुछ गेट को देना है। और मॉर्निंग वाला टाइम है, जब दिन की शुरुआत करते हो, डेडिकेट टू योर गोल। आपका गोल कहेगा आओ मेरे पास मुझे अचीव करो, वो खुद कहेगा। सो, ये चीज मेरी Preparation की बड़ी मतलब मुझे टर्निंग पॉइंट लगती है जिसने मुझे सक्सेस दिलाई थी। तो आपका भी ऐसा की पॉइंट्स होने चाहिए अपने गोल के लिए, ताकि आप कभी डीमोटिवेट ना होइए। डीमोटिवेट को डील इजीली कर लेंगे अगर ऐसी, ऐसी इसी तरह से अपने गोल के लिए आगे बढ़ेंगे, और फिर आप अपने गोल को ज्यादा बेहतर ढंग से अचीव कर पाएंगे। होपफुली ये मैसेज आपको समझ में आया होगा। होपफुली आप इसको इंप्लीमेंट करोगे और उसी इंटेंसिटी से पढ़ाई करोगे जैसे रिक्वायर्ड है, और अगर आप ऐसा करोगे तो आपके फोड़ने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। ऐसे किसी और मैसेज के साथ मैं फिर मिलूंगा। Till then bye bye and take care of yourself. Thank you so much.